Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. तो दोस्तों, अड़तालीस हज़ार पदों पर नए शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो गया है। बड़ी खबर आप यहां पर देख सकते हैं और ये भर्ती है Rajasthan से, लेकिन आप किसी भी राज्य के हों आप यहां पर आवेदन कर सकते हैं। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों के लिए ये भर्ती है। लेवल वन यानी प्राथमिक वन टू फाइव का शिक्षक बनने के लिए, लेवल टू उच्च प्राथमिक के लिए ये विज्ञापन है। बात करें यदि प्राइमरी की तो यहाँ पर टोटल लेवल वन में इक्कीस हज़ार पद हैं और लेवल टू की बात करें तो टोटल सत्ताईस हज़ार पद हैं और कुल पदों की संख्या है अड़तालीस हज़ार। तो जिन्होंने भी रीट की परीक्षा दी है वो इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। रीट क्वालिफाइंग exam है Rajasthan का, तो जिन छात्रों ने ये परीक्षा दी थी अब वो मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं और उसके बाद फिर इन्हें फाइनल सिलेक्शन मिलेगा। अब कुछ छात्रों के डाउट आ रहे हैं इस भर्ती से संबंधित और मैं यहाँ पर आपके सभी डाउट को क्लियर कर दूंगा। सबसे पहली चीज़ ये है कि आप सीटेट पास हो या ना हो, आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। यदि आपने रीट का exam दिया था तो सीटेट से कोई मतलब नहीं है, आप पास हैं तो भी आपको रीट की परीक्षा पास करनी ज़रूरी होगी। यदि आप सीटेट पास नहीं है तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप रीट दिए थे, पास हुए हैं तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन शुरू होगा इक्कीस दिसंबर से, जो चलेगा उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक। Rajasthan में आपको पता ही है कि लेवल वन में बीएड एलिजिबल नहीं है, वहाँ से वो बाहर हो गया है। मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, जो भी वहाँ से होगा फाइनल फैसला वो सर्वमान्य होगा। फिलहाल बीएड लेवल वन में आवेदन नहीं कर सकता है। ऑनलाइन ही सिर्फ आवेदन स्वीकार होंगे, कोई भी ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं होगा। और exam का date भी बता दिया गया है, ये एक अच्छी चीज़ है। पच्चीस फरवरी से लेकर अट्ठाईस फरवरी के बीच में आपकी परीक्षा कराई जाएगी, तो ये भी यहाँ पर चीज़ बिल्कुल क्लियर कर दी गई है। फॉर्म आप भर पाएंगे इस वाली वेबसाइट पर। शॉर्ट नोटिस जारी हो गया है, डिटेल नोटिफिकेशन जारी होगा तो आपको उसके बारे में बताया जाएगा। एक बार डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ लें, उसके बाद ही आप आवेदन करें। यदि आप लेवल वन और लेवल टू दोनों के लिए एलिजिबल हैं तो आपको अलग-अलग आवेदन करना होगा। और जो अदर स्टेट के छात्र हैं वो अनरिजर्व सीटों पर फाइट करेंगे। रिजर्वेशन का लाभ सिर्फ Rajasthan के छात्रों को मिलेगा, ये नॉर्मली हर जगह होता ही है। तो अड़तालीस हज़ार पदों पर थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती Rajasthan में शुरू हो चुकी है। इक्कीस दिसंबर से लेकर उन्नीस जनवरी के बीच में आवेदन होगा। पच्चीस से लेकर अट्ठाईस फरवरी के बीच में आपकी परीक्षा हो जाएगी। लेवल वन में टोटल इक्कीस हज़ार पद हैं। लेवल टू में आप पद विषयवार देख सकते हैं। बाकी डिटेल नोटिफिकेशन जब आएगा तो आपको चीज़ें और डिटेल में बताई जाएंगी। फिलहाल आप लोग अपने exam की तैयारी शुरू कर दीजिए। जो भी S T C D El Ed वाले छात्र हैं वो लेवल वन में आवेदन करेंगे, जो बी एड वाले हैं वो लेवल टू में आवेदन करेंगे और डी एल एड को लेवल टू में भी मौका मिलता है। तो मुख्य बात यहाँ पर यह है कि आप यदि अदर स्टेट के हैं, यूपी के हैं, यूपी के सुपर टेट का इंतज़ार कर रहे हैं तो आप यहाँ पर भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि अदर स्टेट वालों को रोका नहीं गया है। बस कंडीशन ये है कि आपने रीट की परीक्षा दी हो। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि सीटेट मान्य नहीं है Rajasthan में, आप सीटेट दिए हों या ना दिए हों कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। exam आपका Rajasthan में ही होगा, इसको लेकर भी काफ़ी छात्र सवाल पूछते हैं। बाकी इसके अलावा आपके कोई और डाउट हो तो आप कमेंट करिए, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.